नमस्कार, आपको स्वागत है Tek With Crypto चैनल पे। ये जो वीडियो है इस वीडियो में बेयरिश और जो Shiba Inu token है इसके अंदर कंपेयर करेंगे और आने वाले टाइम में बेयरिश और Shiba Inu जो कॉइन है इसमें से कौन अच्छा प्रॉफिट दे सकता है 2023 में। आने वाले टाइम में बेयरिश Shiba Inu coin में से क्या कोई कॉइन वन रुपी जा सकता है इसके बारे में भी हम बात करेंगे। उससे पहले थोड़ा इन कॉइन के बारे में बेसिक चीज़ें जान लेते हैं। पहले जो है Shiba Inu coin के बारे में जान लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो Shiba Inu coin के बारे में। Shiba Inu is a meme token which began as a fun currency. ये जो Shiba Inu token है इसको जो बनाया गया था फन के लिए बनाया गया था और एक मीम टोकन था। और अभी के टाइम जो Shiba Inu token है ये अपना जो डेवलपमेंट का काम कर रहा है और अभी के टाइम Shiba Inu जो कॉइन है ये मीम कॉइन से निकल चुका है देखोगे तो। और अभी के टाइम बात करोगे तो Shiba Inu token का इसका मेटावर्स आ गया और एनएफटी वगैरह भी आ चुका है। और देखो तो इनका खुद का ब्लॉकचेन आने वाला है शिबेरियम लेयर टू ब्लॉकचेन। और अभी के टाइम जो Shiba Inu coin है इसका करंट प्राइस देखो तो zero point five time zero के बाद eight three six dollar, rank seventeen और मार्केट कैप जो है वो फोर पॉइंट नाइन बिलियन डॉलर के आसपास है और सर्कुलेटिंग सप्लाई 590 ट्रिलियन और टोटल सप्लाई वन क्वाड्रिलियन के आसपास है। और ये अपना ऑल टाइम हाई प्राइस से देखो तो 89.7% डाउन में है और इसका जो ऑल टाइम हाई प्राइस था वो जीरो पॉइंट फोर टाइम जीरो के बाद eight six one six dollar और ऑल टाइम लो प्राइस से बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दे चुका है। देखो तो 1.4 करोड़ परसेंट का प्रॉफिट दे चुका है Shiba Inu token अभी के टाइम। और होल्डर देखो तो 1.2 मिलियन और एक्सचेंज की बात करें तो 170 प्लस एक्सचेंज में लिस्टेड है। देखो तो Shiba Inu जो टोकन है ये अपना ऑल टाइम लो प्राइस से बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दिया। और बेयरिश जो कॉइन है इसका अभी के टाइम करंट प्राइस की बात करें तो जीरो पॉइंट सिक्स टाइम जीरो के बाद three one seven four dollar, rank two hundred twenty five और मार्केट कैप 125 मिलियन डॉलर के आसपास है और सर्कुलेटिंग सप्लाई 427 ट्रिलियन और टोटल सप्लाई 1 क्वाड्रिलियन है। और ये अपना ऑल टाइम हाई प्राइस से 82.8% डाउन में है। देखो तो इसका जो ऑल टाइम हाई प्राइस था वो जीरो पॉइंट फाइव टाइम जीरो के बाद वन एट फोर डॉलर और ऑल टाइम लो प्राइस से 51,000 का प्रॉफिट दे चुका है अप्रॉक्स। ट्विटर में फॉलोअर देखो तो 260 के फॉलोअर है और एक्सचेंज की बात करें तो 14 प्लस एक्सचेंज में लिस्टेड है। देखा जाए तो Shiba Inu और बेयरिश कॉइन का पास्ट रिकॉर्ड देखा जाए तो Shiba Inu coin बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दे चुका है, बेयरिश के मामले में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दिया है और फ्यूचर में क्या कुछ हो सकता है उसके बारे में हम बात करेंगे। न्यूजेस की बात करें तो दोनों कॉइन की तरफ से न्यूज वगैरह निकल के आती है और Shiba Inu coin के लिए न्यूजेस का जो फायदा है वो ज़्यादा होगी। क्यों देखो तो Shiba Inu coin का जो कम्युनिटी है वो बहुत ज़्यादा है बेयरिश कॉइन से, इसलिए छोटा सा छोटा न्यूज भी Shiba Inu coin के लिए बड़ा साबित हो सकता है। और देखोगे तो और Shiba Inu coin को बहुत सारे बड़े बड़े व्हेल जो है वो बाइंग करता है, इसी वजह से Shiba Inu coin के लिए छोटा सा छोटा न्यूज बड़े साबित हो सकती है।
और जो Shiba Inu coin का जो पावर है वो कम्युनिटी है, एक अच्छी खासी कम्युनिटी डिजर्व करता है, इसलिए न्यूज़ वगैरह का इम्पैक्ट जो है वो Shiba Inu coin के ऊपर ज़्यादा देखने को मिलेगा। और दोनों कॉइन का डेवलपमेंट के ऊपर रुक करेंगे तो Shiba Inu जो टोकन है इसका एनएफटी मेटावर्स वगैरह आ चुका है। और देखो कि इनका जो शिबेरियम है वो लॉन्च होने वाला है। और Shiba Inu जो कॉइन है एज ए पेमेंट के रूप में भी काम करता है। और इनका जब शिबेरियम आएगा तब Shiba Inu coin के लिए एक अच्छी खासी पॉजिटिव इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है Shiba Inu coin के ऊपर। जब इसका ब्लॉकचेन आ जाएगी उसके साथ जब डी एप्स जो है वो इंटीग्रेशन करेगा तब Shiba Inu coin के अंदर अच्छी खासी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। और Bitgert Token की बात करें तो Bitgert Token अपना खुद का एक्सचेंज लेके आ चुका है और इनका ब्लॉकचेन भी है, BRS blockchain, B R C twenty blockchain है। और देखोगे तो इनका डिसेंट्रलाइज ओएस आने वाला है। और देखोगे तो ये ईवी कार मॉडल भी लेके आने वाला है और भी बहुत सारा होटल बिजनेस में भी काम कर रहा है। देखोगे तो Bitgert Token और पार्टनरशिप के मामले में देखो तो Bitgert Token जो है वो थाउजेंड प्लस पार्टनरशिप भी करेगा थ्री सिक्सटी फाइव डेज के अंदर। देखो तो बहुत सारा स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो है वो Bitgert Token के लिए आने वाला है। और देखो तो Bitgert Token का जो टीम है वो अपना पे बेयर इस पेमेंट गेटवे भी लॉन्च कर चुका है और डिसेंट्रलाइज मार्केट प्लेस जो है उसके ऊपर काम कर रहा है अभी के टाइम। फिलहाल डेवलपमेंट के तरफ देखा जाए तो आने वाले टाइम में Bitgert जो है इसके तरफ से बहुत सारा डेवलपमेंट आना बाकी है। और ये जो दो कॉइन है, ये दो कॉइन के लिए जो नेगेटिव चीज़ साबित होता है वो इनका सप्लाई। देखो तो सप्लाई जो है बहुत ज़्यादा है, सप्लाई जो है वो क्वाड्रिलियन में है और बर्निंग जो है रही है वो ज़्यादा बर्निंग नहीं हो रही है दोनों कॉइन को देखोगे तो। और Shiba Inu जो कॉइन है इसका बर्निंग हो रही है मिलियन या बिलियन में बर्निंग हो रही है। जब तक बर्निंग ज़्यादा से ज़्यादा नहीं होगी तब तक Shiba Inu coin के अंदर पाम आना मुश्किल रहेगी। देखोगे तो दोनों कॉइन के लिए, क्यों दोनों कॉइन का जो सप्लाई है बहुत ज़्यादा है इसलिए। और दोनों कॉइन का एक रुपीज़ जाने की बात करें तो दोनों कॉइन के लिए एक रुपीज़ जाना मुश्किल रहेगी 2023 में, क्यों इसका सप्लाई जो है वो बहुत ज़्यादा है। जब तक सप्लाई ह्यूज अमाउंट में नहीं बर्निंग होगी तब तक दोनों कॉइन के लिए एक रुपीज़ जाना मुश्किल रहेगी। और अब बात आती है मेरे पास थाउजेंड रुपीज़ रहता है तो मैं ये दो कॉइन बेयरिश और Shiba Inu ये दो कॉइन में से कौन सा कॉइन में कितना पैसा इन्वेस्ट करूँ। मेरा जो पर्सनल रहेगा, मेरे पास थाउजेंड रुपीज़ रहता है तो मैं बेयरिश कॉइन में सेवन हंड्रेड रुपीज़ इन्वेस्ट करूँगा, सेवेंटी परसेंट थाउजेंड रुपीज़ का, और Shiba Inu coin में थर्टी परसेंट। क्यों देखोगे तो Shiba Inu जो कॉइन है लिस्टिंग की बात करें तो वन हंड्रेड सेवेंटी प्लस एक्सचेंज में लिस्टिंग हो चुका है। रॉबिनहुड में Shiba Inu coin का लिस्टिंग हो सकती है, ऐसा न्यूज़ वगैरह आती है। और बेयरिश की बात करें तो बेयरिश का लिस्टिंग देखो तो फोर्टीन प्लस एक्सचेंज में लिस्टिंग है। देखो तो इसका बहुत सारे एक्सचेंज में लिस्टिंग आना बाकी है। देखो तो कॉइन बेस, बाइनेंस जैसे एक्सचेंज में अभी भी लिस्टिंग आना बाकी है और, और भी बहुत सारा लिस्टिंग आना अभी भी बाकी है। और डेवलपमेंट की बात करें तो बेयरिश कॉइन हाल फिलहाल में बहुत सारा डेवलपमेंट का काम कर रहा है और स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप भी बहुत सारा करने वाला है। इस चीज़ को देखते हुए मैं बेयरिश कॉइन को आने वाले टाइम में फ्यूचर में बेयरिश कॉइन को ज़्यादा प्रेफर करूंगा। और आप यहाँ पे देख सकते हो एनालिस्टिक इनसाइट जो इनके तरफ से एक आर्टिकल भी निकल के आया था 21 दिसंबर को, why Dogecoin and Shiba Inu Investor buying Bitgert bearish are holding. ये जो Shiba Inu और डॉज कॉइन के जो होल्डर है वो लोग क्या कर रहा है, बेयरिश टोकन को बाई कर रहा है। बेयरिश कॉइन का जो डेवलपमेंट है उसको देखते हुए, और ये जो Bitgert Token का जो ब्लॉकचेन है B R C twenty blockchain, इसमें ट्रांजैक्शन फी जो लगता है वो अप्रोक्स जीरो लगता है। और देखो तो Bitgert Token का we to road map भी आने वाला है और बहुत सारा स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप और प्रोडक्ट वगैरह लॉन्च होने वाला है। इसलिए जो इन्वेस्टर लोग है वो लोग Bitgert Token को प्रेफर कर रहा है इन्वेस्ट करने के लिए। और आपको इन दोनों कॉइन में से किसी भी कॉइन में इन्वेस्ट वगैरह करना है तो आप अपना खुद का रिसर्च करें, उसके बाद ही किसी भी कॉइन में कुछ भी पैसा इन्वेस्ट वगैरह कीजिए। ये थी Shiba Inu और Bitgert Token के बारे में ओवरऑल अपडेट। आपको अपडेट अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।